इस कंटेस्टेंट ने देखा है बिग बॉस 15 के घर में भूद। घर में सोने से कर दिया था इनकार। छोटी सी लड़की को देख कर हो गए थे हैरान। बिग बॉस 15 अपने फिनाल की ओर तेजी से बढ़ रहा है। शो में कंटेस्टेंट्स ट्रोफी को अपने नाम करने के लिए जी जान से महनत कर रहे हैं। वही हर साल हमें ऐसी खबरे सुनने को मिलती है कि कंटेस्टेंट्स ने घर के अंदर पारनॉर्मल आक्टिविटी महसूस की हो। वही अब बिग बॉस पंद्रा के अविक्टेट कंटेस्टेंट राजीव अदात्या ने भी कुछ ऐसा कहा जिसे सुन आपको भी लगेगा जोर का जटका। राजीव ने बताया कि उन्होंने उमर रियाज, प्रतीक और निशान्द के साथ घर में भूत को देखा है। टाइम्स ओव इंडिया को दिये गए अपने इंटर्व्यू में राजीव ने कहा, मैंने बिग बॉस पंद्रा के घर के अंदर दो बार भूत देखें हैं, मैं इसे देखकर डर गया था, मैंने घर के अंदर सोनी से इनकार कर दिया, उमर रियाज, मैं, प्रतीक सेहचपाल और निशांत भट अंदर थे, और अचानक निशांत और मैं दोनों खड़े हो गए, क्योंकि हमने घर के अंदर एक छोटी सी लड़की को देखा था, हम डर गए, और सोचने लगे कि ये छोटा बच्चा कहा से आया है, आगे राजीव ने जो बताया वो सुनकर आप काप ज घड़े हो गए, हम इस घटना के बाद दर गए थे, मैं हर रोज चाया देखता था, लेकिन इस बार निशांत प्रतीक उमर और मैंने वास्तफ में एक छोटी सी लड़की को देखा, जो हमारे पास से गुजर नहीं है, वेल, राजीव ने तो बता दिया कि उन्होंने घर के अंदर भूत को देखा है, अब हमें इंतजार है बाकी कंटेस्टेंस के रियाक्शन का, आपका क्या कहना है स्टोरी को लेकर, बताईए हमें कॉमेंट सेक्शन में, and also do like, follow and subscribe to Telemasala on Facebook, Instagram and YouTube.